जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम न्यूज़पेपर का एनालिसिस करते हैं। The Hindu, Indian Express दोनों को ही साथ में देखते हैं जिससे कि आपको दर बदर भटकना ना पड़े। तो आज हम 24 फरवरी का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग और ख़ास टॉपिक्स आज हम कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं मैं Mayur Mogre. आप मुझे Facebook, instagram पर फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सभी के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। ये जो पीडीएफ है ये मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली जो है वो पीपीटीज बना रहा हूँ जिससे कि आप इजीली रिवाइज कर सकते हो। तो हर बार की तरह आपके सामने एक क्वेश्चन है कि यहाँ पर आपको इनकरेक्ट जो स्टेटमेंट है ये बताना है ब्लैक नेक्ड क्रेन के बारे में। तो यहाँ पर आप फोटो जो है ब्लैक नेक्ड क्रेन का देख सकते हो और इसके रिगार्डिंग को स्टेटमेंट दिए गए हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है ये आपको बताना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखना है, जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी। उसके बाद वीडियो को रिज्यूम करना है। फर्स्ट है यहाँ पर कि इसका की रोल है बुद्धिस्ट कल्चर में। दूसरा है कि इसे लिस्ट किया गया है वल्नरेबल आईयूसीएन रेड लिस्ट में। और तीसरा है कि इसे लिस्ट किया गया है schedule 1 wild life protection act 1972 के। जो भी एनिमल बर्ड शेड्यूल 1 में होते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, उनको हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन जो है वो दी जाती है। अब यहाँ पर अगर हम ऑप्शंस देखते हैं तो कौन सा सही है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने अब तक लिख दिया होगा। इसका जो सही जवाब है, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा गया है इसलिए बी इसका ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, क्योंकि जो लीस्ट कंसर्न है उसमें हमें नियर थ्रेटेंड में ये एक्चुअली हमें देखने को मिलता है। और ये जो फर्स्ट है ये बिल्कुल सही है, सेकंड यहाँ पर गलत हो जाता है क्योंकि वल्नरेबल नहीं है, और थर्ड जो है ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका जवाब जो है वो हमें बी देखने को मिलता है क्योंकि इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है ये यहाँ पर पूछा गया है। तो आज के जो टॉपिक्स है हमारे कुछ इस तरीके से हैं। यहाँ पर फर्स्ट जो हम देखने वाले हैं वो ये है कि इंडिया का एनर्जी इंपोर्ट जो है उसका डिपेंडेंस क्या हम यहाँ पर रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। अगर हम मेंस पर्सपेक्टिव से देखते हैं, प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर जीएस पेपर 3 अगर हम देखते हैं। और आप सभी को पता ही होगा कि यहाँ पर सेपरेट वीडियोस जो है, क्योंकि ये जो वीडियोस है हम इस तरीके से बना रहे हैं कि आपको प्रीलिम्स मेंस में काफ़ी अच्छे तरीके से फ़ायदा होता है, है ना। क्योंकि मैं जो वीडियोस है वो ऐसे लेकर आ रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि न्यूज़पेपर जो उसमें से copy paste copy paste copy paste कर रहा हूँ। इसमें मैं काफ़ी अच्छे तरीके से सेग्रीगेट कर रहा हूँ चीज़ों को, जिससे कि हम यहाँ पर जो कंसर्न्स है, जो कंक्लूजन है, वो सारी चीज़ों को निकाल सकते हैं, जो मतलब कंप्लीटली ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से पूरा ये जो वीडियो है मैं बनाता हूँ, जिसमें आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। तो इसलिए आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, Facebook पर, instagram पर, व्हाट्सएप पर, जहाँ जहाँ पर आप शेयर कर सकते हो शेयर कीजिए।
अब यहाँ पर ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे जीएस पेपर थ्री पर्सपेक्टिव से, सीधा क्वेश्चन जो है वो आ सकता है क्योंकि जो डिपेंडेंस है हमारी उसको कम करने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो सरकार है वो भी, अ, नियोजन कर रही है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं कि despite the government efforts still we are much dependent on energy imports, how can we reduce the India's energy import dependence, ऐसा क्वेश्चन आपको मेंस में आ सकता है। देन उसके बाद सबसे फेवरेट टॉपिक जो है Civil Servant, उनकी जो ट्रांसफ़र होती है, काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफ़र चलती रहती है, है ना। मतलब लोगों की तो पचास-पचास बार ट्रांसफ़र हुई है अपने पूरे करियर में। आप सोचिए कि नॉर्मली तीन से चार साल जो है उसमें ट्रांसफ़र होनी चाहिए, और यहाँ पर जो करियर है वो बीस साल का होता है, ऑलमोस्ट समझ लीजिए बीस साल का है, उसमें अगर पचास बार ट्रांसफ़र हो रही तो आप सोचिए कि एक एवरेजली कितने बार रहा होगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम डिस्कस करेंगे, इस पर भी क्वेश्चन आ सकते हैं। देन इसके बाद China जो है इंडिया का टॉप treading partner बन गया है फिर से दो हज़ार बीस में। तो अगेन यहाँ पर जो, अ, जो मतलब जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है China के साथ, जो डिस्प्यूट चल रहा है, उसी के साथ साथ जो बैन, अ, जो प्रोडक्ट्स है China के, तो वो सबका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, यहाँ पर टॉप treading partner बन गया है, तो इस पर भी हम चर्चा करेंगे। और इसी के साथ हम बात करेंगे Anti-Dumping Duty की भी। Anti-Dumping Duty जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और एंटी डंपिंग क्या होती है, क्योंकि Anti-Dumping Duty जो है स्टील इंपोर्ट्स पर है China पे, वो यहाँ पर लगाई गई है। तो यहाँ पर बेसिकली कॉन्सेप्ट जो Anti-Dumping Duty का वो समझना जरूरी है, तो वो हम कॉन्सेप्ट देखेंगे। एंड इन दी एंड एक छोटा सा टॉपिक है जो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, Pagri Sambhal Movement, तो इसके बारे में हम शॉर्ट में देख लेंगे। तो ये आज के हम टॉपिक जो है वो कवर करने वाले हैं। तो सब शुरू करने से पहले MM Academy App को अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया है तो जल्द से जल्द कीजिए। यहाँ पर मेरे द्वारा बहुत सारे कोर्सेस लाए जा रहे हैं, हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है, इंडियन पॉलिटी कंप्लीटली अवेलेबल है, इंडिया ईयर बुक कंप्लीटली अवेलेबल है, एंशिएंट हिस्ट्री कंप्लीटली अवेलेबल है, ज्योग्राफी कंप्लीटली अवेलेबल है, इकोनॉमी जो है वो चल रहा है, एथिक्स कंप्लीटली अवेलेबल है। मतलब G S one two three four आपको सभी यहाँ पर आप एंजॉय कर सकते हो। और हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है लोवेस्ट प्राइजेस में, लोवेस्ट प्राइजेस। आप एक बार डेमो लेक्चर जो है वो जरूर देख सकते हो, डेमो लेक्चर देखिए, मतलब मैं हमेशा कहता हूँ कि पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, तो इसलिए डाउनलोड जरूर कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। आइए हम यहाँ पर जानने की कोशिश करते हैं कि इंडिया का जो एनर्जी import dependence है क्या उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये अगर हम जीएस पेपर थ्री देखते हैं तो उस पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, और अगर हम मेंस देखते हैं तो मेंस में सीधा क्वेश्चन इस पर पूछा जा सकता है। तो इसीलिए अच्छे तरीके से इसको प्रिपेयर करते हैं, अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं कि क्या हम यहाँ पर डिपेंडेंस को रिड्यूस कर सकते हैं, है ना। इसके लिए हमें सारी चीज़ों को समझना पड़ेगा कि बेसिकली हम कितना डिपेंडेंट है, फिर हम जान पाएंगे कि हम डिपेंडेंस कम कर सकते हैं क्या। कोई भी अगर बच्चा है उसके पेरेंट्स का जो डिपेंडेंस है वो कम हो सकता है क्या, वो जानने के लिए हमें ये पता करना चाहिए कि सबसे पहले तो उसके पेरेंट पर कितना डिपेंडेंट है, है ना। तो आइए हम सारी चीज़ें यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली हम इस पर बात क्यों कर रहे हैं, देखिए क्या होता है, प्रधानमंत्री बोलिए, वाइस प्रेसिडेंट बोलिए, प्रेसिडेंट बोलिए, ये जो भी स्टेटमेंट देते हैं ये क्वेश्चन बन सकता है। तो इसीलिए इन्होंने जो भी स्टेटमेंट दिए हैं, जिस भी टॉपिक पर दिए हैं, उसको अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना ही हमारा फर्ज बनता है।
अब यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो जो पेट्रोल है, डीजल प्राइजेस है, इनकी प्राइजेस बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और इसी के चलते जो प्रधानमंत्री है उन्होंने एम्फेसाइज किया है कि हमें यहाँ पर इंडिया का जो एनर्जी import dependence है उसको रिड्यूस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हमें क्लीनर सोर्स ऑफ एनर्जी जो है उसको एडॉप्ट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाते हैं। मतलब समझ लीजिए फॉरेन कंट्री में अगर जो तेल के दाम है ये अगर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है तो हमारे यहाँ पर उसका असर जो है बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, है ना। तो ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमें यहाँ पर अगर हम रिड्यूस कर देते हैं तो फिर क्या होगा, फिर इतनी फ्लक्चुअलिटी, इतनी वॉलेटिलिटी जो है वो हमें देखने को नहीं मिलेगी, है ना। ये इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि रिड्यूस एनर्जी इंपोर्ट जो है, एनर्जी import dependence, उसको रिड्यूस करने के लिए कि कुछ मेजर्स लिए गए हैं कि इधर हवा में तीर जो है वो मारा जा रहा है, तो ऐसा नहीं है। सरकार जो है, जो भी सरकार आई है, सभी सरकारों ने जो हमारा एनर्जी import dependence है उसको रिड्यूस करने के लिए काफ़ी सारे मेजर्स जो है वो लिए हैं। जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, मैं इसमें क्वेश्चन कैसा आ सकता है, despite various measures taken by the government to reduce the energy import dependence, still we are much dependent on energy imports, how can we reduce energy import dependence, ऐसा क्वेश्चन आपको आ सकता है। तो सबसे पहले तो हमें ये बताना पड़ेगा कि हाँ भैया गवर्नमेंट ने यहाँ पर मेजर्स लिए हैं, फिर उसके बाद हम बता सकते हैं कि हाँ और हमें क्या करने की जरूरत है। सबसे पहले अगर हम मेजर्स देखते हैं तो फ्यूल इफिशियंसी स्टैंडर्ड जो है वो गवर्नमेंट ने लाई। मतलब यहाँ पर क्या है कि फ्यूल इफिशियंसी स्टैंडर्ड जो है उसका फॉर्मुलेशन हमें यहाँ पर देखने को मिला पैसेंजर व्हीकल के लिए, है ना। ये सबसे पहला मेजर, मतलब अर्लीस्ट मेजर्स हमें देखने को मिलते हैं इस डायरेक्शन में। एम क्या था इसका? एम था कि यहाँ पर फ्यूल कंजम्पशन जो है उसको रिड्यूस किया जाए। फ्यूल कंजम्पशन क्या है कि अगर मेरी गाड़ी जो है वो ज़्यादा तेल पीती है तो फिर क्या होगा, फिर मैं बार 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 जाके उसमें तेल डलवाऊंगा। मतलब क्या है कि मुझे रिक्वायरमेंट जो है तेल की बहुत ज़्यादा रहेगी, है ना। तो इसीलिए क्या है कि इसको रिड्यूस करना, इसको कम कर देना। सबसे पहली चीज़ तो यही है कि भैया गाड़ियाँ ऐसी लो जिसको तेल ही कम लगे, ठीक है। तो ये है कि मतलब फ्यूल कंजम्पशन जो है वही यहाँ पर रिड्यूस हो जाए, जिससे कि लेसर पोल्यूशन जो है वो भी हमको यहाँ पर देखने को मिले। दूसरा है हेवी ड्यूटी व्हीकल्स, है ना, मतलब नियरली 60% ऑफ द डीजल जो कंट्री में यूज होता है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। तो इससे क्या होगा, इससे हम सीधा यहाँ पर रिड्यूस कर देंगे, है ना। तो ये दूसरी चीज हमें देखने को मिलती है। देन नेक्स्ट अगर हम देखते हैं national electric mobility mission plan, मतलब यहाँ पर बेसिकली क्या है, ये NEMMP अगर हम देखते हैं, मतलब national electric mobility mission plan, इसमें क्या है, इलेक्ट्रिक एंड हाइब्रिड व्हीकल जो है इंडिया में उसको प्रमोट किया जा रहा है। कल हमने देखा था ना कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उनको यहाँ पर प्रमोट किया जा रहा है, जिससे क्या होगा कि हम यहाँ पर जो फ्यूल इफिशिएंट व्हीकल्स है, जो फ्यूल डिपेंडेंट व्हीकल्स है, उनको हटाकर अगर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेकर आ जाएंगे तो उसमें तेल डलवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो ये क्या होगा, ये बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। मतलब हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स अगर हम लेकर आते हैं तो फिर ये एक तो इफिशिएंट भी रहेंगे और उसी के साथ साथ हमारी जो डिपेंडेंसी है फ्यूल पर वो भी यहाँ पर कम हो जाएगी। और ये एम करता है कि आर एन डी जो है टेक्नोलॉजी में वो भी यहाँ पर प्रमोट की जा सके। बेटर टेक्नोलॉजी, जो बैटरी टेक्नोलॉजी है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स है, मोटर्स है, है ना, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम है, ये सारी चीज़ें अगर हम लेकर आते हैं तो अपने आप यहाँ पर जो फ्यूल पर डिपेंडेंसी है हमारी वो कम हो जाएगी।
उसी के साथ साथ फेम स्कीम हमें देखने को मिलती है। फेम स्कीम क्या है कि अंडर NEMMP 2020 गवर्नमेंट ने faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles in India, मतलब फेम स्कीम जो है ये यहाँ पर लॉन्च की। क्यों लॉन्च की? जिससे कि यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग जो इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड व्हीकल टेक्नोलॉजी का उसको प्रमोट किया जा सके, है ना। upsc में सीधा क्वेश्चन आया था कि फेम जो है वो किससे रिलेटेड है, प्रीलिम्स में सीधा क्वेश्चन आया था। तो ये किससे रिलेटेड है? हाइब्रिड व्हीकल जो है, electric and hybrid vehicle technology, उसके मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट किया जा सके। अब इसका हमें सेकेंड पार्ट जो है वो भी देखने को मिल रहा है। ये लार्जली इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उस पर फोकस कर रहा है, है ना। और फिर उसके बाद हमें अल्टरनेटिव फ्यूल जो है वो भी देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो फ्यूल जो हम यूज़ कर रहे हैं इसका अल्टरनेटिव अगर हम निकाल लेते हैं तो मतलब इंपोर्ट पर हमारी डिपेंडेंसी जो अपने आप कम हो जाएगी। अब इसका अल्टरनेटिव क्या है? जो बायो इथेनॉल है पेट्रोल में, वो यहाँ पर nearly eight percent by volume under two thousand eighteen national policy of biofuels में किया गया, है ना। इससे क्या हो रहा है, मल्टीपल फ्यूल जो है ट्रांसपोर्ट सेक्टर में नेचुरल गैस को इंक्लूड करके वो यहाँ पर लाया जा रहा है। बायोगैस जो है मॉडिफाइड इंजन में वो यहाँ पर import dependence हमारी कम कर सकता है। मतलब बेसिकली क्या है कि हम जो यहाँ पर नॉर्मल हमारा पेट्रोल डीजल का जो ऑयल मंगा रहे हैं, इसके अलावा अगर हम यहाँ पर कोई बनाकर दूसरा ऑयल उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं तो वो तो सोने पे सुहागा रहेगा, उससे भी हमारी डिपेंडेंसी जो है वो कम हो जाएगी, है ना। तो ये सारे मेजर्स हमें देखने को मिलते हैं। अब सिग्निफिकेंस अगर हम देखते हैं import dependence, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हमें import dependence जो है वो कम करना है, import dependence कम कर रहा है, उसका सिग्निफिकेंस क्या रहेगा, उसका बेनिफिट क्या रहेगा, उससे क्या हमें अचीव होगा। कंज्यूमर जो है वो यहाँ पर पैसा सेव करेंगे, क्योंकि जो फ्यूल इफिशिएंट आईसीई व्हीकल्स है, है ना, वो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी। कंज्यूमर जो यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल पे शिफ्ट हो रहे हैं वो यहाँ पर क्या करेंगे, लेस एनर्जी कंज्यूम करेंगे, है ना। इलेक्ट्रिसिटी जो है वो चीपर है कंपेयर टू पेट्रोल और डीजल, है ना। अब तो पेट्रोल तो सोने के भाव में बेचे जा रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, उससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट जो है वो यहाँ पर मिल जाएगा, लोगों के पैसे जो है वो बच जाएंगे। अब यहाँ पर इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव तो हमने देख ही लिया कि इकोनॉमिकली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वायबल है, खासकर कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से, कि हम यहाँ पर अगर इलेक्ट्रिक में जाते हैं तो हमें तेल नहीं डलवाना पड़ेगा, तेल जो है ज़्यादा महंगा है तो हमारे पैसे जो है वो अपने आप बच रहे हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर फॉसिल फ्यूल जो है उसका इंपोर्ट हमारा रिड्यूस हो जाएगा, इससे जो करंट अकाउंट डेफिसिट है हमारा इंटरनेशनल ट्रेड में वो कम हो जाएगा। क्या होता है कि अगर हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, तो उसमें हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाता है, ठीक है। और करंट अकाउंट सरप्लस जो है वो कब होता है, जब हम एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, इंपोर्ट कम कर रहे हैं, ये सारी चीज़ों का, ठीक है। तो अब जब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर इंपोर्ट कम कर देंगे तो अपने आप हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, है ना। इससे ऑल ओवर इंडिया जो है उसको यहाँ पर फायदा मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्या होगा कि हम एनर्जी सिक्योरिटी जो है वो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अचीव कर सकते हैं, है ना। क्योंकि जो फॉसिल फ्यूल होता है उसका मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल होता है, और वॉलेटाइल होने की वजह से क्या होता है, मार्केट मतलब बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता रहता है कि ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, इसके भाव ऊपर नीचे। उसकी वजह से क्या होता है, हमारे इन्फ्लेशन में भी काफ़ी ज़्यादा दबाव पड़ता है कि मतलब समझ लीजिए कि आज यहाँ पर पेट्रोल के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए तो मतलब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, उसकी वजह से क्या हुआ, जो महंगाई है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि सारी चीज़ें डिपेंडेंट होती है ना उस पर, तो वो हम यहाँ पर कंट्रोल में कर सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर हम फॉसिल फ्यूल जो उसका यूज़ डिक्रीज कर देते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में तो यहाँ पर इमिशन जो है ग्रीन हाउस गैसेस का, मतलब यहाँ पर बेसिकली अब तक हमने इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव देखे थे, एक हमें यहाँ पर एनवायरमेंट पर्सपेक्टिव भी नजर आ रहा है कि क्लाइमेट चेंज जो है ग्रीन हाउस गैसेस को कम कर सकते हैं, जिससे कि हम क्लाइमेट चेंज जो है उसमें फायदा कर सकते हैं, और पेरिस क्लाइमेट डील जो है उसमें यहाँ पर हमारा बेनिफिट जो है वो हो सकता है। तो ये सारे बेनिफिट सिग्निफिकेंस जो है अगर हम इंपोर्ट रिड्यूस कर देते हैं तो उसके सिग्निफिकेंस हमें देखने को मिलते हैं, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब लैक्यूना जो है एफर्ट्स में कि गवर्नमेंट जो है इतनी सारी चीज़ें ले रहे हैं, लेकिन फिर भी जो डिस्पाइट वर्ड मैंने बताया था ना आपको, मेंस में जो डिस्पाइट वर्ड आता है साला यही खेल जाते हैं कि डिस्पाइट वर्ड आ रहा है कि साला इतने मेजर्स लेने के बाद भी क्या प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहाँ पर लैक्यूना जो है वो भी हम गिना देंगे तो ज़बरदस्त चीज़ हो जाएगी। इंडिया का 2022 फ्यूल एफिशिएंसी स्टैंडर्ड जो है पैसेंजर कार्स के लिए नियरली 20% लेस स्ट्रिंजेंट है देन यूरोपियन यूनियन स्टैंडर्ड, मतलब यहाँ पर ईयू स्टैंडर्ड जो है वो ज़्यादा स्ट्रिंजेंट है अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो, ठीक है। NEMMP प्राइमरीली फोकस करता है हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे। Most of the incentive under ये जो है ये subsidising mild hybrid instead of electric vehicles उसमें जा रहा है। हाइब्रिड में मतलब क्या होता है कि आप फ्यूल भी इस्तेमाल कर रहे हो, आप इलेक्ट्रिक भी इस्तेमाल कर रहे हो, इसको हम कहते हैं हाइब्रिड, मतलब दोनों का मिक्सचर जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो इसमें बेसिकली हाइब्रिड में जो है वही ज़्यादा हमारी जो पैसे हैं, एनर्जी है वो जा रही है। अगर हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक इसमें जाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा ना, हाइब्रिड इसमें फ्यूल जो है उसका इस्तेमाल तो हो ही रहा है, है ना। इसलिए क्या है कि यहाँ पर इसने जो ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग है, ग्लोबल मैन्युफैक्चरर है, उसको इंसेंटिव्स देना हम यहाँ पर नहीं दे पा रहे हैं जो इलेक्ट्रिक पैसेंजर कार्स है उसके लिए खासकर, है ना। तो ये हमें देखने को मिलता है। और जो टारगेट सेट किया गया under 2018 national policy on biofuel, ये यहाँ पर हम अचीव नहीं कर पाए, तो ये हमें कुछ लैक्यूनास जो है वो देखने को मिलते हैं। अब हम आते हैं वे फॉरवर्ड पर, मतलब क्या किया जा सकता है और हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं। जो सजेशंस है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो जीरो इमिशन व्हीकल प्रोग्राम जो है वो यहाँ पर हम देखने को मिलता है। गवर्नमेंट जो है उन्होंने जीरो इमिशन व्हीकल प्रोग्राम जो है वो फॉर्मुलेट करना चाहिए। मतलब इसमें क्या होगा, सभी व्हीकल मैन्युफैक्चरर जो है उनको यहाँ पर electric vehicles across all market segment जो है वो प्रोड्यूस करने के लिए कहा जाए कि भैया आप यहाँ पर पैदा ही मत करो। मतलब क्या है कि आप यहाँ पर अगर पैदा ही नहीं करोगे जो फ्यूल वाली गाड़ियाँ हैं तो फिर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल पे ही जाएंगे ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है वही परचेस करना पड़ेगा। लोगों के पास ऑप्शन ही नहीं है पेट्रोल डीजल वाले लेने का, इलेक्ट्रिक व्हीकल लेने का ही ऑप्शन है, तो वही लोग परचेस करेंगे और वो जब परचेस करेंगे तो अपने आप यहाँ पर फ्यूल जो है उसकी डिपेंडेंसी हमारी कम हो जाएगी। जीरो इमिशन व्हीकल प्रोग्राम जो है ऑलरेडी इफेक्टिव है China में अगर हम बात करते हैं। सर्टन स्टेट्स जो यूएसए के हैं, British Columbia in Canada and South Korea, ये सभी जगहों पर हमें ये देखने को मिलता है। At present electric mobility initiative जो है इंडिया में वो ड्रिवन है large by new new entrant two and three wheeler space में।
नेक्स्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलता है फ्यूल इफिशियंसी रेगुलेशन जो है उसको स्ट्रेंथन कर दो। जो हमने देखा हुआ है कि यूरोपियन यूनियन में काफ़ी स्ट्रेंजेंट है, हमारे यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ पर उसको स्ट्रेंथन कर दो। गवर्नमेंट जो है उन्होंने यहाँ पर फ्यूल इफिशियंसी रिक्वायरमेंट को ज़्यादा स्ट्रेंथन कर देना चाहिए नई पैसेंजर कार्स के लिए, हेवी ड्यूटी कमर्शियल व्हीकल्स के लिए। गवर्नमेंट ने यहाँ पर फ्यूल इफिशियंसी स्टैंडर्ड जो है वो इंट्रोड्यूस करना चाहिए टू व्हीलर्स के लिए भी, ठीक है, for two wheelers. FAME scheme जो है फोकस करती है two and three wheelers, taxis, buses, इसको एक्सटेंड करना चाहिए पैसेंजर्स कार्स के लिए भी, कमर्शियल व्हीकल्स के लिए भी, और उसी के साथ साथ एग्रीकल्चर ट्रैक्टर्स के लिए भी, क्योंकि ट्रैक्टर जो है उसकी तरफ तो नजर ही नहीं जाती है, वो भी तो यहाँ पर फ्यूल खा रहा है ना, वो भी तो यहाँ पर खा रहा है ना, तो इसलिए यहाँ पर इस पर भी नजर जानी चाहिए। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिलती है, है ना। देखिए काफ़ी नई चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है। अदर मेजर्स अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में, कल ही हमने देखा था इसके रिगार्डिंग कि चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पर हमें उसमें इन्वेस्ट करना है, और इसी के वजह से यहाँ पर क्या होगा, जब हम चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करेंगे तभी जाकर तो सारी चीज़ें जो बेटर होगी। कल ही मैंने आपको बताया था कि अभी अगर पेट्रोल पंप जो है, पेट्रोल पंप भी अगर बहुत कम जगहों पर है तो लोग गाड़ियाँ खरीदेंगे क्या पेट्रोल की? नहीं खरीदेंगे। कि भैया अगर मैं गाड़ी खरीद, मैं रह रहा हूँ नागपुर में और मेरे को पेट्रोल भराने के लिए मुंबई में जाना पड़ रहा है, तो मतलब क्या है 800 किलोमीटर दूर चल के जाना पड़ रहा है। तो यही अगर चार्जिंग सॉकेट ही नहीं रहेंगे तो लोग चार्जिंग वाली गाड़ियाँ, इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ खरीदेंगे नहीं। चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को हम जितना ज़्यादा प्रमोट करेंगे उतने ही लोग जो है वो गाड़ियाँ खरीदेंगे। जीएसटी रेट जो है सभी पैसेंजर व्हीकल पे वो यहाँ पर प्रोपोर्शनल बनाना चाहिए फ्यूल इफिशियंसी लेवल के लिए। मतलब यहाँ पर जो भी फ्यूल इफिशियंसी लेवल है, ठीक है, फ्यूल एफिशिएंसी जो भी लेवल है उसके बलबूते पर पैसेंजर व्हीकल जो है जीएसटी बनाना चाहिए। जो गाड़ियाँ जो है वो यहाँ पर ज़्यादा, अ, फ्यूल खा रही है उस पर ज़्यादा जीएसटी लगेगा, जो कम फ्यूल खाती है उसको कम जीएसटी लगेगा, है ना। और यहाँ पर जो एनर्जी सप्लाई है उसको डाइवर्सिफाई करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है और ये अगर आप आंसर में लिखोगे तो ज़बरदस्त आपका आंसर जो है वो बन जाएगा। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर इंडिया का एनर्जी import dependence जो है वो हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमारा क्या गवर्नमेंट के मेजर्स है, देन क्या उसमें लैक्यूनाज है, क्या उसका सिग्निफिकेंस है, एंड क्या हम यहाँ पर कर सकते हैं जिससे कि हम यहाँ पर जो एनर्जी import dependence है वो कम कर सकते हैं। तो अच्छे तरीके से आपको पूरा आइडिया जो है वो आ गया होगा। आइए हम यहाँ पर बात करते हैं frequent transfer of civil servants. यहाँ पर जो Civil Servant है उनकी फ्रीक्वेंट ट्रांसफर्स हमें देखने को मिलती है। किन किन लोगों की पचास पचास बार हुई है ट्रांसफर, मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है ये, है ना। पूरा करियर जो है वो उनका पचास साल का नहीं होता है, और मतलब ऐसा हो गया है कि एक साल में भी एक ट्रांसफ़र नहीं है ना, मतलब छः छः महीने में ट्रांसफ़र जो है वो देखने को मिल रही है। बहुत सारी जगहों पर तीन तीन महीने में ट्रांसफ़र जो है वो देखने को मिलती है। तो इस तरीके की जो हरकतें हैं इसकी वजह से काफ़ी ड्रॉबैक भी होते हैं, इसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स भी होती है, है ना। आप सोचिए आप कहीं पर जा रहे हो एक आईएएस ऑफिसर बन के, आपने पूरा जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो आपने देख लिया और डिस्ट्रिक्ट में आपको क्या काम करना है, क्या प्रॉब्लम्स है वो आपने देख लिए, एंड काम करने ही जा रहे हो, शुरुआत ही कर रहे हो, पहले तो आपको कुछ टाइम लगेगा ना कि डिस्ट्रिक्ट देखने में, समझने में क्या चीज़ें हैं चलती है, क्या प्रॉब्लम्स होते हैं, ये सारी चीज़ें समझने में।
और ये आपने समझ लिया, आप इंप्लीमेंट करने जा रहे हो, आपकी ट्रांसफर आ गई, ठीक है। या फिर आपने एक पॉलिसी आपके हाथ में ही है, ठीक है, एक पॉलिसी आई है, ये पॉलिसी आपको इंप्लीमेंट करना है, आपने इस पॉलिसी को कैसे इंप्लीमेंट करना है पूरा एक प्लान जो है वो बना लिया है, एंड जस्ट आप इंप्लीमेंट कर रहे हो और आधी इंप्लीमेंट हुई है एंड then आपकी ट्रांसफर आ गई। अब नया वहाँ पर आईएएस ऑफिसर आया, वो कैसे इंप्लीमेंट करेगा, क्या करेगा, उसको समझने में आधी दिक्कत होगी, है ना। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है जो फ्रिक्वेंट ट्रांसफर होती है। और इसके बारे में कई सारे हमें जो पब्लिशिंग है उसमें देखने को मिले, बहुत सारी इसमें इसकी चर्चाएं हुई है, लेकिन इस पर काम जो है वो नहीं हुआ है। तो अब इस पर हम बात करते हैं और देखते हैं कि अगर इस पर आपको क्वेश्चन आया तो कैसे आप सॉल्व करोगे, उसी के साथ साथ क्या इसमें किया जाना चाहिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, इसमें आपको जो इंटरव्यू है उसमें भी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। तो फ्रीक्वेंट ट्रांसफर की जब हम बात करते हैं, इशू जो है फ्रीक्वेंट ट्रांसफर का Civil Servant का, वो बहुत सिग्निफिकेंट इशू है अक्रॉस इंडिया। मतलब यहाँ पर जो single user platform related to employ online, मतलब यहाँ पर जो सुप्रीमो है database department of personnel and training government of India, उन्होंने बताया एवरेज पोस्टिंग स्पेल जो होता है Civil Servant इंडिया में ओनली अबाउट 15 मंथ्स। आप सोचिए 15 महीने, ठीक है। अब मिस्टर खेमका, ये जो इनके ट्रांसफर हुई है मोर देन 50 टाइम्स उनके करियर में, जो खास नहीं है उनके 65 टाइम्स। मतलब सोचिए कि टोटल करियर जो है 20-25 साल का होता है, उसमें अगर आप पकड़ लो मतलब 50 बार अगर ट्रांसफर हो रही है तो <laughs> मतलब क्या है छः छः महीने में, और यहाँ पर तो छः महीने से भी कम, तो आप सोचिए क्या हालत हो गई है यहाँ पर। अब देखिए अगर हम फिफ्थ पे कमीशन की बात करते हैं तो उन्होंने रिकमेंड किया है कि प्री मैच्योर ट्रांसफर जो है वो यहाँ पर अलाउ नहीं की जानी चाहिए, और फिक्सेशन ऑफ मिनिमम टेन्योर जो है वो रहना ही चाहिए हर एक पोस्ट के लिए कि भैया आप यहाँ पर आए हो तो आप इतने पर्टिकुलर टाइम के लिए रहोगे ही रहोगे जब तक तो कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं आता है। सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन जो है उन्होंने भी यहाँ पर इस इशू को हाईलाइट किया। होटा कमेटी जो है उसने भी आर्ग्यू किया फ्रीक्वेंट ट्रांसफर के अगेंस्ट में, लेकिन हुआ क्या, बाबा जी का ढुल्लू। अब कंसर्न अगर हम देखते हैं, ये कंसर्न के बहुत बड़े मुद्दे हैं। देखिए फ्रीक्वेंट ट्रांसफर जो है उसने यहाँ पर जो ऑफिसर का मोराल है उसको भी काफ़ी ज़्यादा हैम्पर किया है। क्या होता है कि यहाँ पर जो एक ऑफिसर है अगर उसके बार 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 ट्रांसफर हो, सोचिए ना यार, आप अगर एक जगह पर हो, आप बार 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 शिफ्ट हो रहे हो, दूसरी जगह पर जा रहे हो, दूसरी जगह पर जा रहे हो, वैसे ही मतलब नॉर्मली अगर आपको कुछ काम भी नहीं करना है लेकिन फिर भी अगर आपको शिफ्ट होना पड़े एक जगह से दूसरी जगह तो भी प्रॉब्लम हो। अब यहाँ पर एक जो ऑफिसर होता है वो कुछ काम करने के लिए आता है, है ना, कुछ काम करने के लिए आया है। एक आईपीएस ऑफिसर है, वो कोई केस देख रहा है, अब केस देख रहा है आधे ही केस में, मतलब वो केस जो है उसकी बस जड़ तक पहुंच रहा है, उसकी ट्रांसफर हो गई, क्या होगा, है ना। इससे क्या होता है, मोराल जो है वो डाउन हो जाता है, और इसकी वजह से क्या होता है, जो इफिशियंसी है, जो इफेक्टिवनेस है, वो यहाँ पर कंप्लीटली रिड्यूस हो जाता है। वो नए जगह पर जाएगा, छोड़ो यार क्या तो करना है, है ना। मूवीज़ में हम देखते हैं तो हमारा कंठ मुड़ जाता है, तो फिर वो क्या चीज़ है।
फ्रीक्वेंट ट्रांसफर जो है वो Civil Servant को जो अपॉर्चुनिटी होती है सेटल डाउन होने की इनटू ऑफिशियल रोल, वो यहाँ पर डिनाई कर दी जाती है, है ना। इससे क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाता है कि आप कहीं पर गए और आपने देखा कि हाँ यार यहाँ पर क्या-क्या मुद्दे चल रहे हैं, अच्छा ये ये मुद्दे हैं, ओके ये पॉलिटिशियन ऐसा है, ओके सबसे बड़ा मुद्दा क्या है, ओ ये गैंगस्टर है, इसको हम पकड़ेंगे। फिर उसके बाद आप पकड़ने के लिए गए, वहाँ पर पकड़ने के लिए गए, उसको धमकी वमकी दे दी एकदम स्टाइलिश, इसमें आप मूवी वूवी देखिए, स्टाइलिश इसमें दे दी है सिंघम ये करके। फिर उसके बाद आप ऑफिस में पहुँचे, आपके ऑफिस के टेबल पर जो आपकी ट्रांसफ़र ऑर्डर है वो रखी हुई है, है ना, मुड़ गया ना पूरा। तो मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो वीक हो जाती है, एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर तरीके से काम ही नहीं कर पाती है फ्रीक्वेंट ट्रांसफर होने की वजह से। और उसी के साथ साथ फिक्स टेन्योर जो है उसका अब्सेंस रहने की वजह से, फिक्स टेन्योर ना रहने की वजह से इंपॉर्टेंट रीज़न है कि यहाँ पर गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है वो इंप्लीमेंट नहीं हो पाती है, अकाउंटेबिलिटी जो ऑफिसर की वो काफ़ी लैक रहती है। तो ये तीन पॉइंट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कंसर्न यहाँ पर दिए हुए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। अब यहाँ पर जो कोर सिविल सर्विस वैल्यूज़ है उसके अगेंस्ट में ये चीज़ आती है। अब देखिए जो कोर Civil Servant के वैल्यूज़ क्या है कि हम यहाँ पर इम्पार्शियल रहेंगे, हम यहाँ पर न्यूट्रल रहेंगे, है ना, हम यहाँ पर किसी को भी फेवर नहीं करेंगे, मतलब फेवरेटिज्म जो है वो हमारा नहीं रहेगा। लेकिन ये जो उसके अगेंस्ट में जाता है, क्योंकि अगर आप वहाँ पर गए और जो वहाँ पर लोकल लीडर्स हैं उनके अगर आप प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहे हो, उनके अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे हो, चलो भैया ट्रांसफ़र, वो बोलते हैं ना डायलॉग मूवीज़ में दिखता है ना कि क्या कर सकता है तू, क्या कर सकता है, अभी के अभी तेरे ट्रांसफ़र ऑर्डर दिला सकता हूँ मैं, अभी के अभी, है ना। वो सारी चीज़ें जो होती है वही हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। फ्रीक्वेंट ट्रांसफ़र जो ऑफिशियल्स का वो यहाँ पर लोकल पॉलिटिशियन जो है उनके इंटरफेरेंस को ब्लेम किया जाता है। अब ट्रांसफ़र जो ऑफन यहाँ पर रिफ्लेक्टिव होता है एडमिनिस्ट्रेटिव फेवरेटिज्म, कि मतलब क्या होता है कि यहाँ पर कोई लोकल लीडर है और उनका जो फेवरेट रहेगा उनके एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ पर सबको लेकर आ जाएंगे, क्या है यार वो अपना खास है, वो अपना खास है, उसको लेकर आ जाओ, ऐसा है। मतलब बहुत बार ऐसा होता है कि जब समझ लो कि, अ, एक स्टेट लेते हैं, उत्तर प्रदेश लेते हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश में अगर पहले कांग्रेस की सरकार थी तो वहाँ पर उनके फेवरेट वाले जितने भी आईएएस ऑफिसर है, आईपीएस ऑफिसर है, उनके जो लोकल लीडर्स है उनके साथ रहेंगे। Then उसके बाद क्या होगा, उसके बाद बीजेपी की सरकार हो गई, बीजेपी की सरकार हो गई तो सडनली यहाँ पर सबकी ट्रांसफर जो है वो हमें देखने को मिलती है और जो उनके फेवरेट है उनको यहाँ पर वापस ला दिया जाता है। तो ऐसी सिचुएशन जो है वो यहाँ पर आ जाती है। और अगर यहाँ पर पॉलिटिकल बेसिस पे देखें तो ये न्यूट्रलिटी जो उसको अफेक्ट करता है ना, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जो इनके फेवरेट है वो आ रहे हैं, फेवरेट जब आ रहे हैं तो वो न्यूट्रल रह के काम कर पाएंगे क्या नहीं। तो जो कोर वैल्यूज है सिविल सर्विसेज की, न्यूट्रलिटी बोलिए, इम्पार्शियलिटी बोलिए, है ना, एनोनिमिटी बोलिए, ये यहाँ पर क्या होती है, अफेक्ट हो जाती है। और ये हम एथिक्स में पढ़ते हैं कि न्यूट्रल रहना चाहिए, हमने किसी का फेवरेटिज्म नहीं करना चाहिए, इम्पार्शियल रहना चाहिए। तो ये एथिक्स कहाँ जाएगा, चला जाएगा ना, कोई मतलब नहीं रहेगा इसका, है ना। तो ये प्रॉब्लम जो है वो फेस की जाती है।
अब कंक्लूजन में अगर हम देखें तो good governance and better administration जो है डेवलपमेंट का, वो यहाँ पर, अ, प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हमें देखने को मिलता है, है ना। मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़, गुड गवर्नेंस और बेटर एडमिनिस्ट्रेशन जो है डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आप देखोगे तो ये प्रॉब्लमेटिक जो है वही हमें देखने को मिलता है। Civil Servant कितना भी डेडिकेटेड हो, कितना भी इनोवेटिव हो, कितना भी इफिशिएंट हो, लेकिन उसको स्टेबिलिटी जो चाहिए होती है, अगर वो स्टेबल नहीं रहेगा, अगर एक जगह पर वो प्रॉपर तरीके से स्टेबल नहीं रह पाएगा तो कैसे फंक्शन कर पाएगा, फंक्शन ही नहीं कर पाएगा। इफिशियंसी उसकी जो है पूरी की पूरी डाउन हो जाएगी, और इफिशियंसी डाउन हो जाएगी तो फिर क्या होगा। अभी तो खैर, अभी तो बीच में मोदी जी ने जो है वो भाषण भी दिया था कि ये देश जो है क्या ये, अ, Civil Servant चलाएंगे क्या, ये देश जो है क्या ये एडमिनिस्ट्रेटर चलाएंगे क्या। मतलब हम आने वाले टाइम में जो एडमिनिस्ट्रेटर है जिनको जि-, इतनी पावर जो मिली हुई है वो पावर भी रिड्यूस हो सकती है, ऐसा भी यहाँ पर अनुमान जो है वो लगाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। क्योंकि क्या होता है कि एक साइन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आपने वो मूवी देखी होगी कि यहाँ पर आप पॉलिसी तो बना लेते हो, ठीक है, जो, अ, जो यहाँ पर जो, जो पॉलिटिशियन है वो पॉलिसी तो बना लेते हैं, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए उसकी साइन जो है बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलती है, तो ये भी चीज़ आप ध्यान में रखिएगा कि ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो समझ में आ गई होगी। और जो फ्रीक्वेंट ट्रांसफ़र का मुद्दा है इस पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हो, कितना यहाँ पर टेन्योर मिलना चाहिए, 2 इयर्स 3 इयर्स क्या मिलना चाहिए, तो ये भी आप कमेंट सेक्शन जो है उसमें ज़रूर बताइए। आइए यहाँ पर बात करते हैं, China जो है वो थ-, टॉप treading partner बन गया है इंडिया का 2020 में फिर से एक बार। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं according to provisional data India के कॉमर्स मिनिस्ट्री का, China जो है उसने अपनी पोजीशन जो है वो रिगेन कर ली है इंडिया के टॉप treading partner में 2020 डिस्पाइट हाई बॉर्डर टेंशंस जो दो कंट्रीज के बीच में चल रहे हैं। मतलब बॉयकॉट, बॉयकॉट जो चल रहा था ये भी बोल रहा है बॉयकॉट करोगे रोडीज बनोगे। यहाँ पर टू वे ट्रेड अगर हम देखते हैं इंडिया और China के बीच में तो वो 77.7 बिलियन यूएसडी जो है फॉर द ईयर 2020 देखने को मिला भाई साहब, है ना। China जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हो China, यूएस और यूएई, तो China 2017, 2018, 2019 जो है उसमें यूएस जो है उसने यहाँ पर टॉप कर लिया था, लेकिन अगेन यहाँ पर China जो है उसने अपनी पोजीशन जो है वो रिगेन कर ली है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। क्या होता है कभी कभार आपको पूछ लिया जाता है कि China यूएसए जो है इज दी, अ, मतलब largest trading partner of India, uh, since 2019, तो ऐसा हो सकता है कि हाँ सही होगा, ये गलत रहेगा, ठीक है। फिर से 2020 में ये हो गया है। यूएसए को रिप्लेस कर दिया जैसा हमने देखा है। China जो है लार्जेस्ट कमर्शियल पार्टनर है, यूएसए जो है वो पहले था लेकिन अब उसको पीछे छोड़कर ये बन गया है। इंपोर्ट जो है China से, टोटल इंपोर्ट जो है China का वो है 58.7 billion with more than India combined purchase from USA and UAE, ठीक है। कंबाइंड परचेज जितना होगा उससे भी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। और एक्सपोर्ट जो है China को, India has only manage to increase its export to China by about 11% जो एक्सपोर्ट है वो हमारा ज़्यादा बढ़ा नहीं है, लेकिन इंपोर्ट जो है अच्छा खासा हो गया है, इसलिए ट्रेड डेफिसिट जो है हमारा हो ही जाएगा, है ना। जब हम इंपोर्ट कम कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, तो हमारा यहाँ पर क्या होगा, जो ट्रेड डेफिसिट है वो यहाँ पर इंक्रीज हो ही जाएगा, है ना, बट ऑब्वियस है। तो बायलैटरल ट्रेड गैप जो है China के साथ वो ऑलमोस्ट हमारा यहाँ पर 40 बिलियन जो है वो देखने को मिलता है, जो इंडिया का लार्जेस्ट है, ठीक है। ट्रेड डेफिसिट जो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, मतलब जो गैप देखने को मिल रही है, समझ लो कि यहाँ पर अगर, अ, किसी से हम 100 रुपये की चीज़ ले रहे हैं और किसी को अगर हम 40 रुपये की चीज़ दे रहे हैं या 60 रुपये की चीज़ दे रहे हैं, तो यहाँ पर गैप जो है वो 40 रुपये का रहेगा, है ना, वो यहाँ पर मुनाफे में रहेगा। तो वही चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों यहाँ पर China फिर से रिगेन कर लिया है? तो यहाँ पर इमरजेंस जो है China का टॉप treading partner में वो हुआ है क्योंकि यहाँ पर China के ने मेडिकल सप्लाईज जो है काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट किए हैं हमने उससे, ठीक है, काफ़ी इंक्रीज हो गया है मेडिकल सप्लाईज में। ऑनलाइन शॉपर जो है वो यहाँ पर, अ, चाइनीज़ मोबाइल फ़ोन जो है उसको प्रीफर कर रहे हैं। देख लो, बॉयकॉट बॉयकॉट बॉयकॉट, बम टीविया फेंके थे ना, बम ये सब हुआ था। क्या हुआ यहाँ पर, जो सेल लगा था, ठीक है, सेल लगा था बिग बिलियन ये जो भी होते हैं उस पर सेल लगा था, सबसे ज़्यादा चाइनीज़ के मोबाइल जो है बिके गए, ठीक है। इंडिया जो है वो यहाँ पर heavily India Chinese made heavy machinery जो है उस पर अभी भी डिपेंडेंट है। China से हमसे मोबाइल नहीं लेते हैं, टीवी नहीं लेते हैं, मशीनरीज भी लेते हैं जिससे हमारे इक्विपमेंट्स बनते हैं, तो उस पर भी हमारा डिपेंडेंसी जो है काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली। टेलीकॉम इक्विपमेंट्स, होम अप्लायंसेस वो भी बहुत ज़्यादा देखने को मिले। ट्रेड जो है काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, जो टेंशन है बीच में चलने की वजह से भी। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो आत्मनिर्भर भारत है उसमें जो हमारे मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ बढ़ाने की बात की गई, उसके बावजूद यहाँ पर जो ट्रेड है हमारा काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ China के साथ देखने को मिला है। अब मेजर जो यहाँ पर लिए गए हैं जो डिपेंडेंसी है China पर उसको रिड्यूस करने के लिए, तो रिसेंट बैन जो है वो हमें देखने को मिला है हंड्रेड चाइनीज़ ऐप पर, ठीक है। उसी के साथ साथ सिक्योरिटी जो है स्क्रूटिनिटी भी इंक्रीज की गई है फाइव जी ट्रायल की अगर हम बात करते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो सेल्फ सफिशिएंसी है उस पर यहाँ पर फोकस किया जा रहा है, अपॉर्चुनिटीज टेक ओवर जो होते हैं उसको यहाँ पर रिड्यूस किया गया है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है जो गवर्नमेंट ने कोशिश की है। अब वे फॉरवर्ड क्या होता है, मतलब सीधा बैन जो है वो किया जाना चाहिए क्या? देखिए बैन करना सोल्यूशन नहीं है। इंडिया जो है वो सीवियर बैन अफोर्ड नहीं कर सकता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे China के साथ हम बहुत सारी इकोनॉमिक पैचेस में गुनते हुए हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे इकोनॉमिक लिंक जो है वर्ल्ड सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी के साथ वो हमारी बहुत ज़्यादा है। मतलब इंडिया के स्टार्टअप इकोनॉमी जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सस्टेन हो रही है उसकी वजह से, चाइनीज़ फाइनेंस की वजह से। इंडिया को यहाँ पर सिलेक्टिव मेजर जो है वो लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मतलब इंडिया यहाँ पर चाइनीज़ फर्म का जो इन्वॉल्वमेंट है टेलीकॉम सेक्टर में उसको रिड्यूस कर सकती है कि हम सक्षम है टेलीकॉम सेक्टर में, तो उसमें उसका इन्वॉल्वमेंट कम कर दो, स्पेशली अगर हम बात करते हैं फाइव जी ट्रायल्स की। लेकिन अगर हम कंप्लीट बैन कर देंगे तो फोर जी नेटवर्क जो है उसमें चाइनीज़ कंपनी का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, तो अब उसका जो मेंटेनेंस रहेगा, उसका जो सर्विसिंग रहेगा वो कैसे कर पाएंगे, उसमें प्रॉब्लम आ जाएगा, है ना। आत्मनिर्भर भारत अभियान जो है उसके थ्रू हम यहाँ पर चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को रिप्लेस कर सकते हैं। धीरे धीरे रिप्लेस करना जरूरी है। एक साथ अगर हम बैन कर देंगे तो हमारी इकोनॉमी जो है उसको भी इंपैक्ट हो जाएगा और हो ही नहीं सकता है। इतना ban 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 हुआ, लेकिन क्या हुआ, बैंग बैंग हो गया, है ना। ये हमें देखने को मिलता है।
अब उसी के साथ Anti-Dumping Duty जो है वो लगाई गई है। आगे अगर हम स्टील की बात करते हैं, Anti-Dumping Duty क्या होती है? अब देखिए Anti-Dumping Duty से भी कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, बाकी कुछ नहीं है। अब फर्ज कीजिए यहाँ पर China है और इंडिया है। China जो है वहाँ पर, अ, जो एक, अ, समझ लो वोडका है, ठीक है। अब वोडका China में मैन्युफैक्चर हुआ है, China में बना है और वो पाँच सौ रुपये में China में वो बेच रहे हैं। China में कितने बेच रहे हैं? पाँच सौ रुपये में बेच रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यही वोडका जो है वो एक्सपोर्ट करते हैं इंडिया को, और इंडिया में एक्सपोर्ट करने के बाद इंडिया में वो कितने का बेचना चाहिए? तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर कुछ ड्यूटीज़ व्यूटीज़ लगती है, तो छः सौ रुपये का, सात सौ रुपये का, आठ सौ रुपये का बेचना चाहिए। लेकिन वो क्या करते हैं चाइनीज़ कंपनी कि हम इंडिया का मार्केट कैप्चर कर लेंगे, और इंडिया का मार्केट जो है वो कैप्चर करने के लिए हम यहाँ पर सस्ते दामों में बेचेंगे। तो इसमें क्या होता है, इसमें यहाँ पर ये खुद की कंट्री में पाँच सौ में बेच रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वो सौ रुपये में बेचेंगे। इससे क्या हो जाएगा, लोग जो है वो फिर तो चल जाएंगे सारे के सारे, है ना, सब बेवड़े उधर ही, अरे सौ शंभर रुपये भेटू राहिला घ्या रे बा, सौ रुपये मिल रहा है लो रे बा, है ना, ऐसे ही करेंगे। तो यहाँ की जो देशी दारू बन रही है उसको तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। इसीलिए क्या किया जाता है, एंटी डंप, इसको बोलते हैं डंपिंग करना। मतलब क्या हो रहा है, आप डंप कर रहे हो, आपकी जो चीज़ें आपके जो प्रोडक्ट्स हैं हम डंप कर रहे हो, हमारा मार्केट जो है वो छीनने की कोशिश कर रहे हो कि सस्ते दामों में बेचेंगे तो फिर वो मार्केट कैप्चर हो जाएगा, फिर कैप्चर हो जाएगा, जो छोटे मोटे कॉम्पिटिटर्स हैं वो मर जाएंगे और फिर हमारा ही राज रहेगा, फिर हम बेचेंगे इसको हज़ार हज़ार रुपये में, है ना। तो ये नहीं होना चाहिए, इसलिए यहाँ पर Anti-Dumping Duty लगाई जाती है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये नहीं बेचा जाएगा, ये पूरा मार्केट खराब हो जाएगा। इसलिए क्या किया जाता है, इसको फिर छः सौ रुपये कर देंगे, Anti-Dumping Duty लगाएंगे। मतलब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं भैया, आप सौ रुपये में बेच रहे हो ना, ठीक है, हम यहाँ पर पाँच सौ रुपये की Anti-Dumping Duty लगा रहे हैं, तो इसकी कीमत कितनी हो गई अब छः सौ रुपये हो गई, छः सौ हो गई तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर क्या होगा, ये जो मार्केट है ये, ये नहीं चलेगा और ये जो है देसी दारू का अड्डा फिर से यहाँ पर बरकरार रहेगा, ठीक है। तो ये होती है Anti-Dumping Duty. मतलब किसी भी देश ने दूसरे कंट्री में अगर वो माल बेच रहा है और अगर जो खुद के कंट्री में बेच रहा है उससे कम कीमत में अगर वो बाहर की कंट्री में बेच रहा है तो मतलब डंप कर रहा है, तो उसके अगेंस्ट में Anti-Dumping Duty जो है वो लगाई जाती है। समझ गया, एकदम आसान है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर आपको पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है Pagri Sambhal Movement, ठीक है। तो ये अगर आप देखोगे तो किसान मोर्चा, संयुक्त किसान मोर्चा सेलिब्रेट कर रहा है 23 फरवरी एज Pagri Sambhal दिवस, ऑनर कर रहा है मेमोरी ऑफ अजीत सिंह, ठीक है, जो फाउंडर है Pagri Sambhal Movement 1907 के। तो Pagri Sambhal Movement जो है कब हुई थी, 1907। इसमें क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ सकता है कि कब हुआ था 1907, लीडर जो है वो कौन-कौन थे, उसी के साथ साथ ये बेसिकली है क्या। तो ये क्या था, फार्मर यूनियन जो है पार्ट है ऑनगोइंग प्रोटेस्ट दिल्ली में अभी जो हो रहा है ना फार्म लॉ के अगेंस्ट में जो भी चीज़ें हो रही है, तो इसमें भी जो कंप्लेंट्स है वो सिमिलर तरीके की हो रही है कि आप कॉर्पोरेट इसको बेच रहे हो, कॉर्पोरेट इसको दे रहे हो। तो 1907 जो है उसमें भी कुछ ऐसे एक्ट लाए गए थे ब्रिटिशर्स के द्वारा जिसके अगेंस्ट में मूवमेंट हमें देखने को मिली थी।
अब देखिए सक्सेसफुल फार्म एगिटेशन जो है वो यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट को फोर्स किए थे कि थ्री लॉज जो उसको रिपेल कर दिया जाए, जो 1907 में लाए थे एग्रीकल्चर के लिए ही। वो था Punjab land alienation act 1900, Punjab land colonisation act 1906 and Doab Bari act 1907। तो ये तीन एक्ट थे, तीन एक्ट के अगेंस्ट में यहाँ पर Pagri Sambhal Movement लाई गई और इसके लिए यहाँ पर क्या किया गया, फिर रिपेल जो है वो कर दिए गए थे। ठीक है, इसमें एक्ट में क्या था बेसिकली अगर हम चीज़ देखें तो ये था कि यहाँ पर फार्मर जो है उनको खुद की ही ज़मीन से यहाँ पर जो बरी जो है मतलब दरखास्त जो है वो कर दिया जाता था। मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट जो उनको अधिकार दिए जा रहे थे कि वो यहाँ पर अलॉटेड लैंड जो है फार्मर को वो यहाँ पर वापस ले ले अगर वो कोई भी ट्री को बिना कोई परमिशन के टच करते हैं तो। तो मतलब टच भी अगर कर दिया तो भी लैंड जो है वो ब्रिटिशर जो है वो ले लेंगे। तो इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी। तो उसके अगेंस्ट में यहाँ पर Pagri Sambhal Movement जो है वो हमें देखने को मिल रहा था। तो 1907 आपको याद रखना है। और उसी के साथ यहाँ पर जो ये है, जो सरदार अजीत सिंह है, ये आपको ध्यान में रखने हैं जो लीडर थे, और उसी के साथ साथ क्या किसके अगेंस्ट में था ये आपको पता रहना चाहिए, बस बाकी कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमारा वीडियो जो है वो ख़त्म होता है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो शेयर ज़रूर कीजिए, काफ़ी मेहनत के साथ वीडियोस जो है मैं आपके सामने ला रहा हूँ, तो शेयर ज़रूर कीजिए जितना ज़्यादा हो सके। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।